नमस्ते दोस्तों, जोहार। आप सभी का Abhishek Chakraborty यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से class 11 के 4 तारीख को होने वाले Political Science यानी राजनीति विज्ञान के सेकंड टर्म के होने वाले एग्जाम के लिए टॉप 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आप लोगों को बताने वाला हूं। तय मानिए बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में यहीं से देखने को मिलेंगे। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे की वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए, क्योंकि अब लगातार वीडियोस अपलोड होने वाली है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों, आज का पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं, अधिकार से आप क्या समझते हैं। क्या है क्वेश्चन दोस्तों, अधिकार से आप क्या समझते हैं? तो इसका आंसर देख सकते हैं आप लोग दोस्तों, क्या लिखा गया है, हैरोल्ड जे लॉस्की के अनुसार। किनके अनुसार दोस्तों? हैरोल्ड जे लॉस्की के अनुसार अधिकार सामाजिक जीवन की वे परिस्थितियां हैं जिनके बिना साधारणतः कोई मनुष्य अपना पूर्ण विकास नहीं कर सकता। याद रखिए दोस्तों, इनके बिना कोई भी मनुष्य अपना पूर्ण विकास नहीं कर सकता है, ठीक है। अथवा देखिए और एक आंसर लिखा गया दोस्तों, ठीक है, व्यक्ति की उन मांगों को जिन्हें समाज द्वारा मान्यता प्राप्त हो। क्या लिखा गया है? व्यक्ति की उन मांगों को जिन्हें समाज द्वारा मान्यता प्राप्त हो तथा राज्य द्वारा संरक्षण प्राप्त हो, अधिकार कहते हैं। याद रखिएगा दोस्तों, सिंपल भाषा में लिखा गया है। जो आंसर आपका याद हो जाएगा लिख दीजिएगा, आपका 2 मार्क्स कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। लेकिन आप लोगों से क्वेश्चन दोस्तों, इसका आंसर आप लोग दीजिएगा, मौलिक अधिकार कितने हैं? आप लोग कमेंट में बताइएगा मौलिक अधिकार कितने हैं, ठीक है। 5 है, 6 है, 7 है या 8 है, आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते, क्वेश्चन नंबर 2 क्या पूछा गया देख सकते हैं आप लोग दोस्तों। कर्तव्य से आप क्या समझते हैं? कर्तव्य से आप क्या समझते हैं, इसका आंसर आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया, कर्तव्य अंग्रेजी के ड्यूटी शब्द का हिंदी रूपांतर। याद रखिए दोस्तों, ये जो कर्तव्य है अंग्रेजी के ड्यूटी शब्द का हिंदी रूपांतर है। ड्यूटी शब्द की उत्पत्ति ड्यू से हुई है। किससे हुई दोस्तों? ड्यूटी शब्द की उत्पत्ति ड्यू से हुई है, जिसका अर्थ उचित होता है। याद रखिए दोस्तों, जिसका अर्थ उचित होता है। अतः कर्तव्य से तात्पर्य ऐसे कार्य से है जिससे कोई व्यक्ति स्वाभाविक, नैतिक और कानूनी दृष्टि से करने के लिए बाध्य है। चलिए आप लोगों को समझाते हैं कि स्वाभाविक क्या है, नैतिक क्या है और कानूनी दृष्टि से क्या है, ठीक है। तो दोस्तों, जैसे पुत्र स्वभावतः अपने पिता के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करता है, ठीक है, एक पुत्र का भी एक पिता के प्रति ड्यूटी होता है, याद रखिएगा दोस्तों, ये स्वभाव स्वभावतः होता है, ठीक है। और दूसरा नैतिक दृष्टि से क्या समझते हैं दोस्तों, नैतिक दृष्टि से कर्तव्य का तात्पर्य अपने विवेक, अंतरात्मा या ईश्वर की आज्ञा का पालन करना, याद रखिए दोस्तों। और तीसरा जो दोस्तों बताए हैं कानूनी दृष्टि ना, तो कानूनी दृष्टि से कर्तव्य का अर्थ होता है राज्य के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करना, याद रखिएगा दोस्तों, एक राज्य के प्रति भी हम लोग का ड्यूटी होता है, उसी को पालन करना कानूनी दृष्टि कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। तो क्या बोले दोस्तों, कर्तव्य अंग्रेजी के ड्यूटी शब्द का हिंदी रूपांतर है, ठीक है। और ये जो ड्यूटी शब्द बना है दोस्तों, ये ड्यू शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है उचित। अतः कर्तव्य से तात्पर्य ऐसे कार्य से है जिससे कोई व्यक्ति स्वाभाविक, स्वाभाविक आप लोगों को समझा दिए दोस्तों, जैसे एक पुत्र का अपने पिता के प्रति कोई ड्यूटी होता है, ठीक है, वही नैतिक भी आप लोगों को समझा दिए दोस्तों। नैतिक का मतलब क्या होता है, अपने विवेक से, अंतरात्मा से और ईश्वर की आज्ञा का पालन करना, ठीक है, याद रखिएगा। और कानूनी दृष्टि से आप लोगों को समझा दिए दोस्तों, कानूनी दृष्टि मतलब होता है अपने कर्तव्य का अर्थ होता है दोस्तों राज्य के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करना, याद रखिएगा ये है आप लोगों का कानूनी दृष्टि, ठीक है। तो कानूनी दृष्टि से करने के लिए बाध्य है, याद रखिएगा, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, कर्तव्य कहते हैं, ड्यूटी कहते हैं, ठीक है। चलिए दोस्तों आप लोग आप कमेंट में बताइएगा कि हम लोगों को कितने मौलिक कर्तव्य है, कमेंट में बताइएगा कि संविधान द्वारा हम लोग कितने मौलिक कर्तव्य है, ठीक है। आप लोग से क्वेश्चन पूछे थे मौलिक अधिकार कितने हैं, अब आप लोग बताइएगा मौलिक कर्तव्य कितने हैं, ठीक है, कमेंट में फटाफट बताइए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, नागरिक किसे कहते हैं? क्या है क्वेश्चन दोस्तों, नागरिक किसे कहते हैं? तो इसका आंसर आप लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है, नागरिक वह व्यक्ति होता है जिसे राज्य या देश की सदस्यता प्राप्त होती है। याद रखिएगा दोस्तों, नागरिक वह व्यक्ति होता है जिसे राज्य या देश की सदस्यता प्राप्त होती है, उसे राज्य की ओर से नागरिक और राजनीतिक अधिकार भी प्राप्त होते हैं, राज्य के प्रति उसके कुछ दायित्व और कर्तव्य भी होते हैं। याद रखिए दोस्तों, नागरिक किसे कहते हैं? नागरिक वह व्यक्ति होता है जिसे राज्य या देश की सदस्यता प्राप्त होती है, उसे राज्य की ओर से नागरिक और राजनीतिक अधिकार प्राप्त होते हैं और राज्य के प्रति उसके कुछ दायित्व और कर्तव्य भी होते हैं। याद रखिएगा। अथवा देखिए और एक सिंपल भाषा में लिखा गया दोस्तों अरस्तु के अनुसार, ठीक है, तो अरस्तु के अनुसार वह व्यक्ति, क्या दोस्तों, अरस्तु के अनुसार वह व्यक्ति जिसे किसी राज्य के विमर्शी एवं न्यायिक प्रशासन में भाग लेने का अधिकार है, उस राज्य का नागरिक कहलाता है। याद रखिए दोस्तों, राज्य के विमर्शी और न्यायिक प्रशासन में जिसको भाग लेने का अधिकार है उसे अरस्तु के अनुसार नागरिक कहा जाता है। याद रखिए दोस्तों। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर फोर क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं, विदेशी किसे कहते हैं? क्या है दोस्तों क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर में विदेशी किसे कहते हैं, ठीक है। तो विदेशी वे होते हैं जो किसी राज्य में अस्थायी या अस्थायी रूप से निवास कर रहे होते हैं। याद रखिए दोस्तों, विदेशी वे होते हैं जो किसी राज्य में अस्थायी या अस्थायी रूप से निवास कर रहे होते हैं, लेकिन उन्हें अन्य नागरिक की भांति ना तो कोई राजनीतिक अधिकार प्राप्त होता है और ना ही देश के शासन में उनकी किसी तरह की कोई भागीदारी होती है। याद रखिए दोस्तों, देश के शासन में उनकी किसी तरह की कोई भागीदारी भी नहीं होते हैं, यानी याद रखिएगा इसे विदेशी कहते हैं। ठीक से फिर, फिर एक बार समझा देते हैं आप लोग को विदेशी किसे कहते हैं। तो विदेशी वे होते हैं जो किसी राज्य में अस्थायी या अस्थायी रूप से निवास कर रहे होते हैं, लेकिन उन्हें अन्य नागरिकों की भांति ना तो कोई राजनीतिक अधिकार प्राप्त होते हैं और ना ही देश के शासन में उनकी किसी तरह की कोई भागीदारी यानी पार्टिसिपेट होती है। याद रखिएगा दोस्तों, इन लोगों का काम दोस्तों देश के किसी भी शासन में इन लोगों का भागीदारी नहीं होगा, ठीक है, याद रखिएगा। इन्हें विदेशी कहते हैं। रहता है देश में, ठीक है, मान सकते हैं अस्थायी या अस्थायी रूप से रहता होगा, लेकिन अन्य नागरिकों की भांति इसे किसी भी टाइप का राजनीतिक अधिकार प्राप्त नहीं होता है और देश के राजकाज में दोस्तों शासन में उनकी किसी तरह की कोई भागीदारी नहीं होती है, इसे ही विदेशी कहते हैं। आप लोग याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं, नागरिकता से क्या तात्पर्य है, ठीक है, नागरिकता से क्या तात्पर्य है। पहले मैंने बताया था नागरिक किसे कहते हैं, अब जो क्वेश्चन दोस्तों नागरिकता, ठीक है, याद रखिएगा नागरिकता से क्या तात्पर्य है। तो इसका आंसर लोग देख सकते हैं क्या लिखा गया है, नागरिकता व्यक्ति का अपने राज्य में वह कानूनी दर्जा है। क्या बोले दोस्तों? नागरिकता व्यक्ति का अपने राज्य में वह कानूनी दर्जा है जो उसे वहां पर राजनीतिक अधिकार प्रदान करता है। याद रखिए दोस्तों, जो उसे वहां पर राजनीतिक अधिकार प्रदान करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 6 क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं, नागरिकता के दो रूप कौन से हैं? क्या क्वेश्चन पूछा गया है, नागरिकता के दो रूप कौन से हैं? तो इसका आंसर आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, नागरिकता के दो रूप, एक जन्मजात नागरिक, क्या होता है दोस्तों, एक जन्मजात नागरिक और दूसरा राज्यकृत नागरिक। ठीक है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, नागरिकता के दो रूप, दो प्रकार, तो दो प्रकार होते हैं दोस्तों, एक जन्मजात और दूसरा राज्यकृत। ठीक है, याद रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर 7 क्या पूछा गया आप लोग देख सकते हैं, जन्मजात नागरिक का क्या अर्थ है? क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, जन्मजात नागरिक का क्या अर्थ है? तो जन्मजात नागरिक वे नागरिक है दोस्तों, याद रखिएगा, जन्मजात नागरिक वे नागरिक है जो उसी देश में जन्म लेते हैं जिस देश के वे नागरिक होते हैं। ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, वे उसी देश के होते हैं जिस देश में वे जन्म लेते हैं, उसे क्या कहते हैं, जन्मजात नागरिक कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राज्यकृत नागरिक किसे कहते हैं? क्या है क्वेश्चन, राज्यकृत नागरिक किसे कहते हैं? तो राज्यकृत नागरिक वे नागरिक है जो जन्म से तो किसी दूसरे देश के नागरिक होते हैं, लेकिन किसी अन्य देश में लंबी अवधि तक यानी लंबे समय तक निवास करने तथा अन्य शर्तों को पूरा करने के बाद उस देश की नागरिकता प्राप्त करते हैं। याद रखिए दोस्तों, राज्यकृत नागरिक किसे कहते हैं दोस्तों? वे नागरिक को कहते हैं जो जन्म तो किसी दूसरे देश में लिया होगा, लेकिन यहां बहुत ही लंबा समय से निवास करता है और बहुत सारे क्राइटेरिया शर्तों को मानने के बाद उस देश की नागरिकता उन्हें मिल जाती है। ठीक है, जैसे दोस्तों विदेश में कोई रहता है लंबे समय तक और वहीं की लड़की से शादी कर लेता है, वहीं का पासपोर्ट वीजा बना लेता है, तो उस देश का उसे नागरिकता मिल जाता है। ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन 9 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, एकदम दो मार्क्स का छपने लायक क्वेश्चन है। ठीक है, क्वेश्चन क्या है, भारतीय नागरिकता कानून कब बनाया गया? क्वेश्चन में क्या पूछा गया दोस्तों, भारतीय नागरिकता कानून कब बनाया गया? याद रखिएगा दोस्तों सन 1955 में। कब दोस्तों? सन 1955 में भारतीय संसद ने भारतीय नागरिकता कानून 1955 पारित किया था, याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बढ़ते क्वेश्चन नंबर 10 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या है, राष्ट्र क्या है? क्वेश्चन क्या पूछा गया, राष्ट्र क्या है? तो राष्ट्र अंग्रेजी के नेशन शब्द का हिंदी अनुवाद है। याद रखिएगा दोस्तों, राष्ट्र अंग्रेजी के नेशन शब्द का हिंदी अनुवाद है। इस नेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन के नेसियो शब्द से हुई है, जिसका अर्थ उत्पन्न होना या जन्म लेना होता है। याद रखिए दोस्तों, जिसका अर्थ उत्पन्न होना या जन्म लेना होता है। इसलिए व्युत्पत्ति की दृष्टि से राष्ट्र उन लोगों के समूह को बताता है जो परस्पर रक्त संबंध से बंधे हैं या एक ही नस्ल के हैं। ठीक है, याद कर लीजिएगा। अगर याद नहीं होगा तो सिंपल भाषा में लिखा गया दोस्तों, दो लाइन का है, याद कर लीजिएगा, आपका दो मार्क्स कंफर्म हो जाएगा। क्या दोस्तों, बर्गेस के शब्दों में, किनके शब्दों में, बर्गेस के शब्दों में राष्ट्र जातीय एकता में बंधा हुआ वह जनसमूह है जो एक अखंड भौगोलिक प्रदेश में निवास करता है। याद रखिएगा दोस्तों, राष्ट्र जातीय एकता में बंधा हुआ वह जनसमूह है जो एक अखंड भौगोलिक प्रदेश में निवास करता है। याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर 11 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रीयता क्या है? क्या दोस्तों क्वेश्चन, राष्ट्रीयता क्या है? तो गिलक्राइस्ट के शब्दों में, किसके शब्दों में दोस्तों? गिलक्राइस्ट के शब्दों में राष्ट्रीयता का अभिप्राय एक आध्यात्मिक भावना से है। किससे दोस्तों? आध्यात्मिक भावना से है जो उस जन समुदाय में पाई जाती है जिसके सदस्य एक मूल वंश के हो, एक ही भूखंड पर निवास करते हो, एक ही भाषा बोलते हो, एक ही धर्म के अनुयायी हो, जिनके इतिहास और परंपराएं समान हो, आर्थिक हित समान हो और राजनीतिक एकता के समान आदर्श रखते हो। ठीक है, इसे राष्ट्रीयता कहते हैं गिलक्राइस्ट के शब्दों में, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर 12 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या है दोस्तों? राष्ट्रवाद से आप क्या समझते हैं? क्वेश्चन क्या है दोस्तों? राष्ट्रवाद से आप क्या समझते हैं? दो मार्क्स का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, याद कर लीजिएगा। राष्ट्रवाद एक वाद है। क्या दोस्तों? राष्ट्रवाद एक वाद है जो राष्ट्रीयता की भावना पर आधारित है। याद कर लीजिएगा, राष्ट्रवाद एक वाद है जो राष्ट्रीयता की भावना पर आधारित है। राष्ट्रवाद एक भावनात्मक शक्ति है। क्या है दोस्तों? राष्ट्रवाद एक भावनात्मक शक्ति है। ठीक है, अथवा में लिखा गया दोस्तों, याद कर लीजिएगा, अगर ये वाला याद नहीं होगा तो अथवा वाला याद कर लीजिएगा। ग्रॉस ने राष्ट्रवाद की परिभाषा देते हुए कहा है, कौन दोस्तों? ग्रास ने राष्ट्रवाद की परिभाषा देते हुए कहा है कि राष्ट्रवाद इस प्रकार की सामूहिक भावना है जिसका आधार विभिन्न प्रकार की एकताएं, याद कर लीजिएगा, जिसका आधार विभिन्न प्रकार की एकताएं और समानताएं हैं, जिसका संबंध प्रधानतः राजनीतिक शक्तियों की प्राप्ति अथवा विकास से है। ठीक है, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन 13 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या दोस्तों? राष्ट्रवाद के दो गुण बताइए। क्वेश्चन क्या पूछा गया? राष्ट्रवाद के दो गुण बताइए। तो पहला पॉइंट याद रखिएगा दोस्तों, एकता की भावना। क्या? राष्ट्रवाद का पहला गुण एकता की भावना। इसमें इससे याद रखिएगा दोस्तों, इससे उनमें देशभक्ति, आत्मविश्वास तथा एकता की भावना उत्पन्न होती है। ठीक है, देशभक्ति की भावना, आत्मविश्वास में भावना और एकता की भावना उत्पन्न होती है, इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है एकता की भावना, याद कर लीजिएगा। राष्ट्रवाद के ये पहला गुण है। और दूसरा याद कर लीजिएगा, विश्व बंधुत्व की भावना को प्रोत्साहन। क्या दोस्तों? विश्व बंधुत्व की भावना को प्रोत्साहन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर 14 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राष्ट्रवाद के दो दोष बताइए। क्या क्वेश्चन पूछा गया? पहले पूछा गया था राष्ट्रवाद के दो गुण बताइए, अब आपसे पूछा गया राष्ट्रवाद के दो दोष बताइए। तो पहला पॉइंट याद रखिएगा दोस्तों, आंतरिक एकता के लिए बाधक। याद रखिएगा, आंतरिक एकता के लिए बाधक। तो चलिए समझते हैं क्या है दोस्तों, इसका मतलब होता है राष्ट्रवाद देश की आंतरिक एकता के लिए बाधक सिद्ध हुआ है, क्योंकि देश की विभिन्न राष्ट्रीयताएं एक दूसरे को विरोधी समझने लगती है, इसलिए ये दोस्तों राष्ट्रीय एकता के लिए, आंतरिक एकता के लिए बाधक है। याद रखिएगा पहला पॉइंट दोस्तों, आंतरिक एकता के लिए बाधक होती है। ठीक है, नंबर टू दोस्तों याद रखिएगा उग्र राष्ट्रवाद। क्या? उग्र राष्ट्रवाद। तो याद रखिएगा उग्र राष्ट्रवाद हमेशा राष्ट्र विरोधी होता है, क्योंकि उग्र राष्ट्रवाद सैनिकवाद का रूप ग्रहण कर लेता है। किसका दोस्तों? उग्र राष्ट्रवाद सैनिकवाद का रूप ग्रहण कर लेता है।
उग्र राष्ट्रवाद से ही दोस्तों उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद पनपता है, याद रखिएगा, ठीक है। इसलिए इसका दो पॉइंट याद कर लीजिएगा, पहला आंतरिक एकता के लिए बाधक होता है और दूसरा उग्र राष्ट्रवाद होता है। ये दो दोस्तों दोष है, ठीक है, याद रखिएगा, ये राष्ट्रवाद के दो दोष है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन 15 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, धर्मनिरपेक्ष राज्य से क्या तात्पर्य। क्वेश्चन क्या पूछा गया है, धर्मनिरपेक्ष राज्य से क्या तात्पर्य है। तो याद रखिएगा दोस्तों, दुर्गादास बसु के अनुसार धर्मनिरपेक्ष राज्य से तात्पर्य ऐसे राज्य से है जिसका अपना कोई धर्म नहीं है, याद रखिएगा, जिसका अपना कोई धर्म नहीं है और जो सभी धर्मों के प्रति समान व्यवहार करता है। याद रखिए दोस्तों, ऐसे राज्य को धर्मनिरपेक्ष राज्य कहा जाता है जिसका अपना कोई धर्म नहीं होता है और जब जो सभी धर्मों के प्रति समान व्यवहार रखते हैं, समान आदर रखते हैं, याद रखिएगा, उसे धर्मनिरपेक्ष राज्य कहते हैं। सबसे बड़ा एग्जाम्पल दोस्तों याद कर लीजिएगा भारत, क्योंकि भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, भारत का अपना कोई धर्म नहीं है और भारत सभी धर्मों के प्रति समान व्यवहार करते हैं, सभी धर्मों के प्रति समान व्यवहार और आदर रखते हैं, याद रखिएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था दोस्तों। और एक बात याद रखिएगा दोस्तों, नोट कर लीजिएगा, धर्मनिरपेक्ष को पंथ निरपेक्ष भी कहा जाता है, ठीक है, धर्मनिरपेक्ष को पंथ निरपेक्ष भी कहा जाता है। दोस्तों बस आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को भी शेयर करें, लाइक करें, 1000 लाइक से कम नहीं होना चाहिए दोस्तों। इस वीडियो को चारों तरफ फैला दीजिए, आप लोग बस 1000 लाइक दीजिए और कमेंट कीजिए दोस्तों, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। आप लोग का रिस्पांस देकर मैं जल्द से जल्द आप लोग Political Science की अच्छे से अच्छी तैयारी करवाऊंगा। 4 तारीख से पहले आप लोग का सिलेबस भी कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है। आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा जाने वाला है। बस आप लोग इस वीडियो को 1000 से कम लाइक मत होने दीजिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के बीच शेयर कर दीजिए और सारे तरफ फैला दीजिए, ठीक है। बस यही आपका काम है दोस्तों, बस इतना कर दीजिए, मैं तैयार हूं दोस्तों आप लोगों को तैयारी करवाने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर 16 क्या है दोस्तों, किस प्रकार के राज्य में विभिन्न संस्कृति और समुदाय के लोग शांतिपूर्वक रह सकते हैं। क्या क्वेश्चन दोस्तों, किस प्रकार के राज्य में विभिन्न संस्कृति और समुदाय के लोग शांतिपूर्वक रह सकते हैं। तो याद रखिएगा धर्मनिरपेक्ष राज्य में। कहा दोस्तों, धर्मनिरपेक्ष राज्य में विभिन्न संस्कृति और समुदाय के लोग शांतिपूर्वक रह सकते हैं, जैसे भारत में दोस्तों, ठीक है, भारत में विभिन्न समुदाय के लोग हैं, विभिन्न संस्कृति के लोग हैं, विभिन्न जाति के लोग हैं, लेकिन फिर भी शांतिपूर्ण, शांतिपूर्ण ढंग से रहते हैं ना दोस्तों, याद रखिएगा। तो धर्मनिरपेक्ष राज्य में ही विभिन्न संस्कृति और समुदाय के लोग शांतिपूर्वक रह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 17 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, किस वर्ष भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया। क्वेश्चन क्या है, किस वर्ष भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द जोड़ा गया। तो याद रखिएगा 1976 में, 1976 में दोस्तों, याद रखिएगा 1976 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्षता यानी धर्म निरपेक्षता शब्द जोड़ा गया 42वें संविधान संशोधन के द्वारा। याद रखिएगा 42वें संविधान संशोधन के द्वारा यह वर्ड जोड़ा गया है। अगर आपसे साल पूछा जाए तो याद रखिएगा 1976, आपसे अगर संशोधन पूछा जाए तो आप लोग लिख दीजिएगा 42वें संविधान संशोधन द्वारा, ठीक है।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर 18 जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। क्वेश्चन क्या है, शांति का सामान्य अर्थ क्या है। क्वेश्चन क्या पूछा गया दोस्तों, शांति का सामान्य अर्थ क्या है। तो इसका आंसर आप लोग देख सकते हैं, सामान्य रूप से युद्ध ना होने की स्थिति को शांति समझाया जाता है। याद रखिए दोस्तों, सामान्य रूप से युद्ध ना होने की स्थिति को शांति समझाया जाता है। अहिंसा की अनुपस्थिति शांति है, किसी टाइप का हिंसा नहीं होगा दोस्तों, वही क्या है, शांति है। और किसी टाइप का कोई युद्ध नहीं होगा तो वह भी शांति, याद रखिएगा। सामान्य रूप से युद्ध ना होने की स्थिति को शांति समझाया जाता है और हिंसा की अनुपस्थिति ही शांति है। याद कर लीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन के बढ़ते क्वेश्चन नंबर 19 जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है, किसने कहा है गुण खून में होता है। किसने कहा है गुण खून में होता है, शांति में नहीं। ये किसने कहा है, तो ये कहा है दोस्तों, याद रखिएगा, एडोल्फ हिटलर ने। किसने दोस्तों, एडोल्फ हिटलर ने कहा है गुण खून में होता है, शांति में नहीं, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों आज का लास्ट और अंतिम क्वेश्चन देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विकास से क्या तात्पर्य। क्वेश्चन क्या पूछा गया है, विकास से क्या तात्पर्य है। तो याद रखिएगा, विकास से हमारा तात्पर्य सामान्य रूप से किसी एक देश के अंदर उसकी होने वाली उन्नति और प्रगति से होता है। याद रखिए दोस्तों, किसी देश के अंदर होने वाली उसकी उन्नति और प्रगति को ही हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों, विकास कहते हैं। याद कर लीजिएगा। तो आशा करते हैं दोस्तों आप लोग को ये टॉप 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस समझ में आ गया होगा। बस इन क्वेश्चंस का अच्छे से रिवीजन कीजिए। बस इस वीडियो में 1000 लाइक और कमेंट से अपना प्यार और सपोर्ट दीजिए। 4 तारीख से पहले आपका सिलेबस कंप्लीट कराने का वादा मैं करता हूं, ठीक है। बस आप 1000 लाइक और कमेंट देकर अपना प्यार जताइए, मैं 4 तारीख से पहले आपका सिलेबस कंप्लीट कर दूंगा, ठीक है दोस्तों। अगर ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा दोस्तों के बीच शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें और अपना फीडबैक देना ना भूलें, ठीक है। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।